साथियों, bahujan mukti party की पच्चीस तारीख का जो कार्यक्रम था बिहार मुजफ्फरपुर में, जो bahujan mukti party का परिवर्तन यात्रा का समापन रैली था पच्चीस जून पच्चीस जुलाई वीरांगना फूलन देवी की शहादत दिवस पर, वहां हमने औपचारिक रूप से ये घोषणा की थी कि bahujan mukti party का सिद्धांतों के आधार पर ljd में विलय होगा। और फिर तीस तारीख को हम लोगों ने ऑल इंडिया की जनरल बॉडी मीटिंग बुलाई और सर्वानुमत से हम लोगों ने तय किया कि अगर सिद्धांतों की पूर्ति होती है तो विलय करना चाहिए। और इकतीस तारीख को प्रेस कॉन्फ्रेंस लेकर हमने विलय किया था। विलय के पीछे हमारा जो सोच था तो उसमें सबसे बड़ी सोच ये थी कि जिस तरह मान्यवर कांशीराम साहब और मुलायम सिंह यादव जी का गठबंधन हुआ था, उत्तर प्रदेश में कामयाब हुआ था, सोशल पोलराइजेशन, काफी लंबे अरसे से S C S T O B C का ध्रुवीकरण की भारतीय राजनीति में वो ध्रुवीकरण हो नहीं रहा है, भाईचारा हो नहीं रहा है। तो इसके आधार पर हमने सोचा ये एक्सपेरिमेंट पूरे देश में करना चाहिए उद्देश्य पूर्ति के लिए, जिसके लिए हम लोगों ने चालीस साल लगाया था S C S T O B C और माइनॉरिटी का ध्रुवीकरण करने के लिए। तो इस सिद्धांतों के आधार पर हम लोगों ने बीएमपी का विलय किया था। तो ये हमारा एक रणनीतिक फैसला था कि S C S T O B C और माइनॉरिटी का ध्रुवीकरण होता है तो ये सिस्टम के अगेंस्ट में जाता है। S C S T O B C minority का पोलराइजेशन सिस्टम के अगेंस्ट में जाता है। तो इस पूर्ति के लिए सिद्धांतों के आधार पर हमने विलय किया था। लेकिन विलय के बाद कुछ मत कुछ जो समस्या आई उसमें बेसिक समस्या ये थी कि डेढ़ महीना होने के बाद कोई राज्य स्तरीय कमेटी और जिला स्तरीय कमेटी बनाने में आ, उनको ज्यादा समय लगा। तो हमने जो बिहार में चालीस लाख खर्च करने के बाद माहौल गर्म किया था, उत्तर प्रदेश में छब्बीस जून को कार्यक्रम लेकर माहौल गर्म किया था, डेढ़ डेढ़ महीने से हमारे मशीनरी के पास कोई कार्यक्रम नहीं रहा। इसका मूल कारण है कि कैडर के ऊपर क्राउड को, अथॉरिटी क्राउड के ऊपर है तो क्राउड कैडर से काम ले नहीं सकता, इसलिए कोई कार्यक्रम की भूमिका या प्लानिंग कोई क्लियरिटी नहीं थी। और हमने S C S T O B C minority के ध्रुवीकरण के लिए जिस मकसद के लिए हम गए थे, तो वो मकसद हम लोग कांग्रेस के नेतृत्व में, कांग्रेस को आगे बढ़ाने में या बीजेपी के आगे बढ़ाने में हम नहीं गए थे। हमने तीसरे विकल्प के तौर पर sharad yadav जी का नेतृत्व स्वीकार किया था। दाव पे होते राजनीति में माननीय कांशीराम साहब भी कांग्रेस से गठबंधन किया था, बीजेपी से भी किया था, लेकिन कांग्रेस को मजबूत करने के लिए नहीं किया था, ना बीजेपी को कभी मजबूत करने के लिए किया। तो वो जो ध्रुवीकरण के बदले हम लोग के सामने कोई बीजेपी को हरवाने के लिए कांग्रेस को मजबूत करना चाहिए, इस सैद्धांतिक मुद्दे पर हमारा मत, मतभेद भी था है कि बीजेपी को हरवाना जरूरी है, लेकिन कांग्रेस को सर पर बिठाना जरूरी नहीं है। कि कांग्रेस की वजह से बीजेपी आज यहां तक पहुंची है। तो तीसरे विकल्प के तौर पर हमने sharad yadav जी को कहा था कि अगर आप तीसरा विकल्प भारत में खड़ा करते हो तो हम आपके साथ है। और जब तक उनका अपना, जब उन्होंने कहा कि नहीं हमें अलग अलग राज्यों में चुनाव नहीं लड़ना चाहिए, और हमारा ये था कि तीस चालीस सीटें निकाल कर बार्गेनिंग कांग्रेस के साथ करनी चाहिए लोकसभा में, और शरद जी का ये ओपिनियन था कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे और लोकसभा में भी चुनाव नहीं लड़ेंगे ताकि इसे बीजेपी आ जाएगी। तो हमारा ये सवाल था फिर हमको क्या करना चाहिए हमारे कार्यकर्ताओं को, तो कांग्रेस को मजबूत करने, कांग्रेस के लिए काम करना चाहिए। तो हैजे जिस काम के लिए जिंदगी लगाई, मकसद लगाई, हम हमारे कार्यकर्ताओं को, कैडर को, कांग्रेस को, कांग्रेस के लिए काम करने का कह ही नहीं सकते, जो सिद्धांतों के विरोध में है। और ये संभव भी नहीं है कि हम कांग्रेस को मजबूत करें या कांग्रेस के लिए हम आ, काम करें, ये बिल्कुल संभव नहीं है। इसीलिए हमने सोचा अगर ljd चुनाव लड़ना ही नहीं चाहती अलग अलग राज्यों में, या फिर लोकसभा का चुनाव लड़ना नहीं चाहती, तो भाई पार्टी का पार्टी का कोई वजूद नहीं है। हम काम बढ़ाने के लिए गए थे, न कि काम कम करने के लिए या काम को समाप्त करने के लिए, उद्देश्य को समाप्त करने के लिए नहीं गए थे। उद्देश्य पूर्ति और सिद्धांतों की परिपूर्ति के लिए हम गए थे। वो सिद्धांतों की परिपूर्ति का जब हमें लगा कि ये समय बर्बाद हो रहा है, सिद्धांतों की परिपूर्ति इस तरह नहीं हो पाएगी, तो हमने सोचा कि हम हमारे मकसद के लिए, हमारे उद्देश्य के लिए बिल्कुल bahujan mukti party को जिस तरह सिद्धांत में सिद्धांतों के लिए विलय किया था, तो सिद्धांतों को अगर हनन होगा या सिद्धांतों से हम कॉम्प्रोमाइज कर नहीं सकते, इसलिए सिद्धांत पूर्ति के लिए इस लिए हुए विलय के निर्णय को हम लोगों ने आज राष्ट्रीय जनरल बॉडी बुलाकर उस विलय के निर्णय को रद्द किया है। और चौबीस तारीख को, चौबीस सितंबर को पूना पैक्ट धिकार के तहत पाँच सौ पचास जिलों में कार्यक्रम bahujan mukti party का होगा। इसका जो एजेंडा है, मूल एजेंडा ये है इस कार्यक्रम का कि पार्लियामेंट में एस सी एस टी के एक सौ इकतीस सांसद बैठे हुए हैं, उसके बाद भी इन मुद्दों पर चुप क्यों है? संविधान को जलाया जाता है तो एक भी सांसद बोल नहीं रहा है। एट्रोसिटी के आ, कानून से खिलवाड़, एस सी एस टी act के साथ खिलवाड़ हो रही है, फिर भी एक भी सांसद बोल नहीं रहा है। एक लाख दस हजार एक लाख दस हजार दो सौ तेरह महिला पर चार साल में बलात्कार हुआ, कोई सांसद बोल नहीं रहा है। किसानों के मुद्दे पर कोई सांसद बोल नहीं रहा है। तो ये सारे S C S T S C S T के सांसद जिस संविधान की बदौलत वहां तक गए, वो संविधान ही खतरे में हो रहा है, जलाया जा रहा है, बोल नहीं रहे। ऐसी कौन सी मजबूरी है? वो मजबूरी केवल मात्र पूना पैक्ट है। चौबीस सितंबर उस पूना पैक्ट अधिकार दिवस पर सारा पर्दाफाश किया जाएगा कि आपके चुने हुए, आपके जिसको आप नेता कहते हो, एक सौ इकतीस लोग पार्लियामेंट में आपकी आवाज उठा नहीं रहे हैं। और हम लोग bahujan mukti party से एक कार्यक्रम चौबीस सितंबर पूना पैक्ट के विरोध में कार्यक्रम दिया हुआ है। पूना पैक्ट के अधिकार के तौर पर इस कार्यक्रम के माध्यम से bahujan mukti party पुनः अपने मकसद के लिए कार्यरत होगी। विलय का निर्णय को रद्द किया गया है। ऐसा bahujan mukti party के सभी पदाधिकारी जिस पद पर थे, और राष्ट्रीय स्तर पर, राज्य स्तर पर, जिला स्तर पर, वो अपने पदों पर बरकरार होते हुए अपने कार्य को चौबीस तारीख के कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए कार्यरत करना कार्य कार्यरत होना चाहिए। सक्रिय रूप से उस कार्यक्रम को सफल बनाना चाहिए। इतनी ही अपील कर कर बात समाप्त करता हूं। आपने इस लिए हुए निर्णय को अमल करोगे, इस आशा के साथ बात समाप्त करता हूं।